तो दोस्तों कैसे आप सभी, आज आपके लिए बहुत ही बढ़िया गाड़ी लेकर के हाजिर हूँ। तीनों ही मारुति सुजुकी की तरफ से आने वाली किंग गाड़ियाँ, Maruti Suzuki Alto, Maruti Suzuki Celerio और मारुति सुजुकी वैगनार। मोटा भाई, छोटा भाई और यह है मंझला भाई, तीनों भैया के बारे में बात करेंगे, कौन सी गाड़ी किस लिए फेमस है और क्यों गाड़ियों को लेना चाहिए। Comparison वीडियो बेसिकली आप इसको कह सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तीनों ही गाड़ियों के अगर फ्रंट में देखोगे तो तीनों गाड़ियों का लुक कंप्लीटली डिफरेंट है और बेसिकली गाड़ियां ही अलग अलग है तो लुक तो अलग होना ही चाहिए था। लेकिन कॉमन क्या है? कॉमन है भैया तीनों में हेलोजन बेस्ड हेडलैम्प्स और हेलोजन बेस्ड टर्न इंडिकेटर मिलते हैं, जबकि मारुति और एल्टो में तो कम कॉमन है टर्न इंडिकेटर फेंडर के ऊपर। यहाँ पर सिलेरियो बाजी मार गई और टर्न इंडिकेटर मिल गए भैया I R V M के, सॉरी ओ आर वी एम के अंदर। बाकी कोई डिफरेंस नहीं है। फ्रंट से तीनों ही गाड़ियाँ अपनी अलग अलग है। यहाँ पे क्रोम इंसर्ट, फ्रंट ग्रिल के अंदर क्रोम इंसर्ट, लेकिन फ्रंट ग्रिल जो है वो बड़ी सी फ्रंट ग्रिल आपको देखने को मिलती है। Body colour O R V M, body colour O R V M, लेकिन टॉप वेरिएंट होने के बावजूद भी आपको बॉडी कलर ओ आर वी एम नहीं मिलते हैं। वेरिएंट के बता दूं तो ये आपका Vxi plus वाला, ये आपका ZXi और ये आपका VXI variant है, ठीक है। ये टॉप वेरिएंट है, ये इसका सेकंड टॉप वेरिएंट है और ये सेकंड बेस वेरिएंट है, यानी कि बेस से एक ऊपर वाला वेरिएंट है। समझ गए होंगे आप, ठीक है। सेकंड बेस, थर्ड बेस और ये टॉप, एक एक वेरिएंट आप पर चलते जाएंगे तभी Comparison बढ़िया बनेगा। अब चलिए शुरुआत करते हैं और आगे बात करते हैं। तो भैया दो वाइपर, दो वाइपर, दो वाइपर, लेकिन एक वॉशर, दो वॉशर, दो वॉशर दोनों गाड़ियों में मिलते हैं। बहुत बढ़िया, तीनों गाड़ियां निकल गई आगे। लेकिन भैया तीनों में ही एंटीना सेम है, एंटीना में कोई डिफरेंस नहीं है किसी प्रकार का। ओ आर वी एम में भी बाकायदा कोई डिफरेंस नहीं है, लेकिन सिर्फ एक कलर को छोड़ करके यहाँ पे ब्लैक कलर का जरूर रखा गया, लेकिन है सेम ही ओ आर वी एम। यहाँ पे जरूर इसके अंदर इंटीग्रेटेड है, लेकिन है सेम तीनों के अंदर, ठीक है। मारुति सुजुकी की कॉस्ट कटिंग अब आपको बहुत बढ़िया से समझ में आएगी कैसे वो मैनेज करती है चीज़ों को। बीच में मारुति सुजुकी का लोगो, यहाँ पे तो इवन फॉग लैंप का ही ऑप्शन नहीं है, यहाँ पे फॉग लैंप के तो ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं। ये तो था गाड़ियों के फ्रंट की बात। अब तीनों में देखिए भैया, मोटा भाई जो है वो सबसे बढ़िया और सबसे ऊपर, उसके बाद में छोटा भैया सबसे छोटा, मंझला भैया। गाड़ियों की लंबाई में बात करें तो सबसे लंबी भैया, उससे कम लंबी, उससे कम लंबी, ठीक है। सबसे महंगी, उससे कम महंगी, उससे कम महंगी। सबसे सस्ती गाड़ी यही है मारुति सुजुकी की तरफ से आने वाली। अब चलिए पीछे की तरफ चलें तो भैया साइड में जैसे ही आप जाओगे, इसके अंदर 27 लीटर का फ्यूल टैंक, 32 लीटर का, उसमें 35 लीटर का। भैया सीएनजी का ऑप्शन यहाँ भी, सीएनजी का ऑप्शन यहाँ भी, सीएनजी का ऑप्शन यहाँ भी। एक लीटर का टैंक में एक लीटर का इंजन यहाँ भी, एक लीटर का यहाँ भी और एक लीटर का। लेकिन अगर आप ZXi और ZXi plus में जाओगे वैगनार के तो भैया 1.2 लीटर का ऑप्शन बढ़ जाएगा।
89 एनएम का टॉर्क, 89 एनएम का टॉर्क, 89 एनएम का टॉर्क, फ़र्क कहाँ? ये भी वही 24 से लेकर 34 किलोमीटर पर किलोग्राम तक की फ्यूल इकोनॉमी, यहाँ भी 24 लीटर किलोमीटर पर लीटर से लेकर चौबीस चौंतीस किलोमीटर पर लीटर तक की सेम फ्यूल इकोनॉमी मिलती है। वैगनार में थोड़ी सी कम है बॉडी टाइप। अब पीछे की तरफ जैसे ही आप मूव करते हैं तीनों गाड़ियों में तो भैया पीछे का लुक ऐसा सा देखने को मिलता है। तीनों ही पीछे के लुक में क्या है, तीनों में ही कोई भी भैया यहाँ पे एलईडी टाइप का वर्क नहीं है, तीनों में ही सिंपल। देखिए सबसे सिंपल इसके टेल लैंप, इसके थोड़े से वाटर ड्रॉपलेट टाइप के, और इसके तो सबसे बड़े, क्योंकि बड़ा भैया है तो सबसे अलग ही नखरे इसके तो चल रहे हैं। सुजुकी का लोगो तीनों के सेंटर में लगा हुआ है, ठीक है। बेजिंग इन दोनों की तो Alto k10, Celerio की और वैगनार की बेजिंग तो यहाँ मिलती है। डिफरेंस देखने को आपको मिल रहा होगा, सिंपल सा टेल गेट, सिंपल टेल गेट। देखें रियर विंडशील्ड की अगर आप बात करते हो तो वॉशर, डीफोगर और वाइपर का ऑप्शन मिलता है, यहाँ कुछ नहीं है दोनों ही वेरिएंट में, ठीक है। बीच में आपको मारुति सुजुकी का लोगो और स्पेसिफाइड गेट दिया गया है ताकि आप खोल सकें। खोल आप इसको भी पीछे से सकते हैं, लेकिन भैया इसके टॉप वेरिएंट को खोलना अंदर से ही पड़ेगा, बाहर से नहीं खोल सकती। ये थोड़ी सी निराशा बात है, इन दोनों को तो आप बाहर से ही खोल सकते हैं। सेंटर लॉकिंग तीनों के साथ मिलती है। की में बात करें तो दोनों रिमोट की के साथ मिलती है, लॉक अनलॉक का मैकेनिज्म, लेकिन उसमें की जो है वो रिमोट के साथ नहीं मिलती है, लेकिन एक की रिमोट की और एक सिंपल वाली की है। तो ये तो एक्सटीरियर लुक हो गया। अब इंटीरियर में चलते हैं। तो चलिए फटाफट आपको एक नज़र मरवाता हूँ, छोटे से बड़े की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले एल्टो पे नज़र मारते हैं और एल्टो से आगे बढ़ते चलेंगे। तो भैया एल्टो पे जैसे आप नज़र मारोगे तो तीनों ही गाड़ियों में सबसे अजीब जो इनमें लगेगा वो है कोई भी डोर के ऊपर आपको मास्टर कंट्रोल नहीं है, डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है, उन गाड़ियों में डिजिटल नहीं है, ठीक है। सिंपल वाला स्टेयरिंग माउंटेड कंट्रोल के साथ स्टेयरिंग व्हील मिलता है, टच स्क्रीन मिल जाती है, एसी यूनिट है, लेकिन इस एसी यूनिट में स्लाइडर मिलता है, उनमें स्लाइडर नहीं है, बटन रखा गया है। एसी यूनिट लगभग सेम यही है, ठीक है, बाकी चीज़ें सेम सी हैं। तो चलिए बहुत बढ़िया, अब चलते हैं सिलेरियो के अंदर। तो भैया सिलेरियो में जैसे ही आप मूव कर, अब भैया हम आ गए हैं सिलेरियो के ऊपर। तो सिलेरियो में जैसे ही आप अंदर चलते हैं तो भैया वही कोई मास्टर कंट्रोल आपको डोर के ऊपर नहीं मिलता है। यहाँ पर बढ़िया सा शानदार दिखने वाला इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, जिसके अंदर अलग अलग आपको लाइटिंग वगैरह और बीच में एक स्क्रीन यहाँ दी गई है। सबसे बढ़िया इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है ये। इसका स्टेयरिंग माउंटेड कंट्रोल वाला स्टेयरिंग व्हील है। यहाँ पर बिना टच स्क्रीन वाला इंफोटेनमेंट सिस्टम और सारे इसके मास्टर कंट्रोल बिखरे हुए। एसी मिल जाती है, लेकिन नॉब जो अब है वो वहाँ पे स्लाइडर था, यहाँ पे नॉब मिल जाता है। ये चीज़ हो गई। अब चलते हैं भैया वैगनार के अंदर। तो चलिए WagonR में जैसे ही आप एंटर करते हो तो भैया वैगनार का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर सबसे सिंपल मिलता है, एल्टो से भी सिंपल है, ठीक है, वो टिपिकल जो पहले आता था, बिना कोई कंट्रोल वाला स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है, लेकिन स्पेस बढ़िया है। ये ऐसा इसका म्यूजिक सिस्टम मिलता है। एसी यूनिट एल वैगनार में और Celerio में सेम मिलती है। ये कंट्रोल लीवर, गियर लीवर जिसे हम बोलते हैं, और सारे के सारे मास्टर कंट्रोल भैया यहाँ मिलते हैं। ये वैगनार की एक खासियत है, वहाँ पे सारे मास्टर कंट्रोल रखे गए थे ऊपर नीचे, लेकिन यहाँ पे सारे मास्टर कंट्रोल मिलते हैं एक जगह पर। तो ये थी बढ़िया सी बात इसके बारे में। तो भाई लोगों आपके लिए मैंने कर दी है तीनों गाड़ियों को कंपेयर। अगर आप प्राइस के बारे में जानना चाहते हैं तो एल्टो का प्राइस उसके नीचे, वैगनार Celerio का उसके नीचे और वैगनार का उसके नीचे आ रहा है वेरिएंट वाइज। और साथ में भैया कौन सी गाड़ी आपको ज़्यादा बढ़िया लगी ये भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बताना बिल्कुल ना भूलिए। मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए हैव ए नाइस डे।